हेलो दोस्तों, Manish Tardeja this side. एक बार फिर जैसा मैंने कल आपको प्रॉमिस किया था, अब आपको रोज मेरी तरफ से एक टॉपिक पर डिटेल मिलेंगे, ब्रीफली, पूरे डिटेल नहीं पर ब्रीफली मैं कवर करने वाला हूं हर टॉपिक को आपके सीए फाउंडेशन अकाउंट सिलेबस के लिए। तो आज का पहला टॉपिक हमारा वो है बैंक Reconciliation Statements। Exam में आपको ध्यान किस चीज पे देना है? पहली बात, आपको जो बैलेंस दिया गया है वो कौन सा बैलेंस है? डेबिट बैलेंस कैश बुक का favourable balance, debit balance passbook का overdraft, credit balance cash book overdraft, credit balance passbook favourable balance. दूसरी बात, आपको जो रिकंसिलिएशन करना है वो विदाउट एडजस्टेड कैश बुक करना है या विथ एडजस्टेड कैश बुक करना है, ये चेक करना जरूरी है। तीसरी बात, अगर आप एडजस्टेड कैश बुक बना रहे हो तो आपके एडजस्टेड कैश बुक में सारे वो ट्रांजैक्शंस आने वाले हैं जो कि आपके कैश बुक की गलतियां हैं, उसे रेक्टिफाई करना है। जो पासबुक में रिकॉर्डेड है बट आपके कैश बुक में रिकॉर्डेड नहीं है। याद रखिए, आपके एडजस्टेड कैश बुक में cheques issued but not presented, cheques deposited but not credited और एरर्स इन पासबुक ये कभी नहीं आते हैं। एक Exam टिप, अगर ईयर एंड का रिकंसिलिएशन दिया गया है, चाहे पूछा हो या ना पूछा हो, आप रिकंसिलिएशन एडजस्टेड कैश बुक के बाद करिए। अब यहां पर अगर आप Reconciliation Statement प्रेजेंट कर रहे हो तो please do not forget to present it in a proper format. Random presentations may affect your marks. Alright, तो आज के लिए इतना, अगले सेशन में अगले टॉपिक के लिए। Thank you.